असलम आलेकम व्यूवर्स। आज मैं चिकन रोस बनाने जा रही हूँ। चिकन रोस मसाला बाजार में असानी से दस्तियाग है। लगर बास दफ़ा गर में अगर ना हो तो आप इसको मसाले को घर में भी बना सकते हैं। सबसे पहले, जो इसके लिए चाहिए हैं, मैंने छिकन लिया है, साथ चिकन लेट ली है, उनको कट लगा के इसका ने काट ke फ़ुछ का लिया है, जो सबस्कार ह denken, इसका पानी सारा, जो है खुषक्कर लिया है, इसके साथ जो स्पाइस चाहिए था करें, पहले, रेड चिली 3τιज़ची सब्सक्राइब कुट्योज इमिल्स को 1τιज़ची सब्सक्राइब 2पड़ सफ़ुन doesse इस विजक गार्लिक दिर्यची तीज़ची सब्सक्राइब त्रेची सब्सक्राइब कुटा हुआ इसको मैंने 2 टी स्पून लिया है इसके साथ एक अधर लेमन चाहिए होगा 3 टी स्पून मैंने लिया है और फूट कलर और यूगर्ट जो है मैं इसके अंदर 2 कप यूगर्ट यूगर्ट यूज करूँगी आइए मैं बताती हूँ के मैं यह सारा किस तरह मिक्स करती हूँ और फिर इसको मिक्स करके मैं तकरीबन इसको 2-3 घंटे के लिए छोड़ दूगी ताकि यह अच्छी तरह मसाला जो है इसके अंदर अजबस जाए और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इस तरह आगे मैं बताती हूँ के यह मैं किस तरह मिक्स करती हूँ सबसे पहले यह सारे मसाले में इसके इंदर आट कर लेती हूँ आए एएबस के तरह कर दो सारे मिक्स कर दोरा आएबस अच्छा आखेगी हूँ अच्छा हूँ स्झीके जब कर दो कर दो किने गपाने एगा, by भो दोगती हैं. जब कर दो जब कर दो दो, जब कर दो दो आपकाने एगा, by बादे किने एगाया झाया, by बाते हैं. जब दो बुप टो झावाइद साफ। यहां मैंने दो कप यूगट ले लिए इसके साथ मैं लेमन को स्क्वीज करके इसके लड़ा मुटें ले वाल रड़ा ब टाफ मैंने के ला जाची ले ले प्रड़ाया ए लेखमारम खिए भॉटे धन्या गभवाना झाल विज।ो अब फूट कलर आपके पसंद पे है कि आप इसके अंदर यालो कलर पसंद करते हैं या रैड कलर मैं इसके अंदर थोड़ा बहुत रैड कलर भी एड करूंगे और थोड़ा सा यालो कलर भी आप एड करूंगे यहां मेरे पास red color, liquid में है, तो थोड़ा समय, 4-5 ग्राफ्स जो है, वो red color के, थोड़ा सा yellow color, मेरे पास liquid शेकल में भी है, मगर में यहां, पाउडर की शेकल में यूज़ करूँगी, अब इनको अच्छी तार मिक्स करूँगी, और चिकन को इसके इंदर आट करूँगी, तकरीबन के दो घंटे के लिए मेडिनेट हो चुका है, मैंने अवन को तकरीबन 10 मिनिन के लिए प्री हीट कर दिया था, अब मैं इसको मिडल वाले राइच पे रखूँगी, और तकरीबन इसको मैं 20 मिनिट के लिए इसी तरह छोड़ दूगी, और 20 मिनिट बाद मैं इसको फिलिप करके, इन सारे पीसिस को दूसी साइट से पकने के लिए छोड़ दूगी, रोज के साथ जो मैं सर्फ करूँगी वो कॉर्ण है, इसको किस तरह बनाते आइए मैं बताती हूँ, इसके लिए जो अज़़ा चाहिए, सबसे पहले तो यह कॉर्ण फ्रोजन शकल में होती है या आसानी से आपको मिल जाएगी, काली मिर्ची चाहिए होगी और इसके साथ बटर चाहिए होगा, बटर भी में इसको बनाऊंगी तक तो 25-30 मिनट के अंदर यह बन जाएगा, आइए मैं बताती हूँ किस तरह बनाती हूँ, बटर जब मेल्ट हो जाएगा तो इसके अंदर पर कॉन ढाल दूगी, और फिर इसके अंदर बनाऊंगी, बटर मेल्ट हो बटर चुका है मैं कॉन कुछ के लड़ा दूगी, अब त्यार हो चुकी है, अब इसके अंदर में हस्पे जरूरा सॉल, और ब्लैक पेपर को अड़ करूँ, और ब्लैक पेपर को अड़ करूँ, अबनेट के बाद मैं इसको दूसरी साइड में फ्लिप कर लेती हूं, मैंने दोनों साइडों से 25-25 में पकाने के बाद, इसको सब सी उपर वाली ग्रिल में रख के इसको तकरिबंग दस मिननेट के लिए छोड़ा है। और उसके उपर फोइल लगा दिए। अब यह तियार हो चुके हैं, अमें इसको नकालें। आप इसको अपनी मन पसंद चेट्नियों के साथ सर्फ कर सकते हैं। अबीद है आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। अलाह हाफिस।